सरकार जब एक रुपए का सिक्का बनाती है तो सरकार को अपनी ही जेब से 11 पैसे एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं। Reserve Bank of India ने यह खुलासा किया था कि One rupee coin को मिंट करने की कीमत वन rupee eleven पैसा है। पर सवाल ये उठता है कि एक रुपए की production cost उसकी market value से ज्यादा क्यों आ रही है? एक रुपए के Coin को बनाने के लिए 4.85 ग्राम्स 430-grade Ferritic Stainless Steel का यूज होता है। 25 mm डायमीटर वाले इस एक रुपए के Coin की minting के लिए यूज होने वाले इस Ferritic Stainless Steel की कॉस्ट लगभग 70 पैसे आती है। रिमेनिंग इकतालीस पैसे में से कुछ प्रोडक्शन और कुछ distribution cost आ जाती है। इंडिया की सीक्रेट सर्विस ने West Bengal में ऐसे कई गिरोहों को पकड़ा जो One rupee coin में यूज होने वाले Ferritic Stainless Steel को पिघलाकर Bangladesh भेज रहे थे। Bangladesh में इस Ferritic Stainless Steel का यूज shaving blades बनाने और jewelry industry में काफी होता है। इन धांधली के रिस्पॉन्स की वजह से ही सरकार ने 2016 में 903 मिलियन एक रुपए के सिक्के बनाए थे, लेकिन 2017 में सिर्फ 630 मिलियन ही बनाए। उसके बाद से लगातार ये फिगर गिरता ही चला जा रहा है।